Om Shanti. तेरह अप्रैल हमें भगवान पढ़ाने आया है। स्वयं निराकार परमात्मा जो ज्ञान का सागर है, सुखों का सागर है, वो पढ़ाने आया है। हम गॉडली स्टूडेंट हैं, तो बाबा रोज भिन्न भिन्न विधि बताता है। हमें उसे मनुष्य देवता बनाना है, सर्वगुण संपन्न बनाना है, महान बनाना है, सभी पापों से मुक्त कर देना है। तो रोज नई नई अवेयरनेस देता है। तो आज कह रहे हैं बच्चे, तुम पुरुषोत्तम संगम युगी ब्राह्मण हो, इसे याद रखो। तुम ईश्वर की गोद में आ गए हो। बहुत ही सुंदर शब्द है। तो तुम्हें इसका बहुत नशा होना चाहिए, दैवी गुण भी धारण करने चाहिए। ब्राह्मण बन गए। बहुत सुंदर एक लाइन है, यदि तुम्हें ये याद रहे हम पुरुषोत्तम बनने की यात्रा पर हैं, तो ये भी हो गया मन मना भव। तो हम सभी पुरुषोत्तम बन रहे हैं, पुरुषों में उत्तम देव स्वरूप, देवत्व जो हमारे अंदर है उसे जागृत कर रहे हैं। तो बाबा हम सभी को रोज ये सुंदर बातें बताते हैं, याद रखो हम ब्राह्मण बन गए हैं, हम शूद्र नहीं हैं, हम भगवान की गोद में आ गए। उसने हमें अडॉप्ट कर लिया है, अपना बना लिया है। वो स्वयं हमें पढ़ा रहा है, वो स्वयं बाप टीचर सदगुरु बनकर आ गया है, हमें रास्ता दिखा रहा, राह दिखा रहा है, हमें घर ले चलेगा। ये सब याद करने से हम इस संसार से उपराम भी होंगे, हमारे अंदर सद्गुण भी आएंगे, शक्तियां भी बढ़ेंगी, हम पुण्यात्माएं भी बन जाएंगे। इम्पोर्टेंट बात है आज, तुम सभी बच्चे अपने पर बहुत सावधानी रखो, अपनी संभाल करो कि हमसे कोई पाप कर्म न हो, क्योंकि धर्मराज की सजाएं बहुत ज्यादा हैं। हमें दैवी गुण धारण करने हैं, भगवान मत दे रहा है, उसकी श्रीमत पर चलना है। सोचो तो सही, भगवान की मत कभी मिलती थी क्या? भगवान बता रहा ऐसे ऐसे करो। तो बाबा कह रहे हैं यहाँ तुम भी कर्म करोगे तो सौ गुनी सजा हो जाएगी। कोई झूठ बोल देते हैं, कोई चोरी कर लेते हैं, कोई और गलती कुछ कर देते हैं, कोई जोर से बोलते हैं, कोई क्रोध करते हैं, किसी को दुख दे देते हैं, सताते हैं, तो ये सब पाप कर्म है। देखिए बड़े बड़े पाप कर्म तो छूट गए, लेकिन अब ये छोटे दुख दे देना, झूठ बोलना, चोरी करना, किसी को तंग करना, इन पापों से भी हमें बचना है। बाबा कह रहे हैं बच्चे आदत डालो धीरे बोलने की। बड़ा अच्छा उदाहरण दिया। देखो बंदर भी कितना चंचल है, लेकिन सीख जाता है ना। कुत्ते को भी सिखा देते हैं ना, पालतू बना रहे देते हैं। यहाँ तो तुम्हें भगवान सिखा रहा है, सीखते चलो, धीरे बोलने का गुण धारण करते चलो। तुम मंदिरों में जाते थे, देवताओं के सामने कहते थे ना, हम बहुत पापी हैं, हम पे रहम करो, हम निर्गुण हैं। अब तो तुम किसी से दया नहीं मांगोगे, तुम पुण्यात्मा बन रहे हो, इन पापों को छोड़ रहे हो, तो अपनी बहुत संभाल करो। तुम्हें मनुष्य देवता बनना है, तुम्हें सबको राह दिखानी है। तीसरी बहुत अच्छी बात कह रहे हैं बाबा, इसमें एक बात और जोड़ी थी बाबा ने कि कई बच्चे जोर से बोलते हैं, उनसे कहो धीरे बोलो तो कहेंगे हमारी आवाज ही ऐसी है। बाबा कहते हैं नो, अटेंशन दो, योगी कैसे बोलते हैं, देवता कैसे बोलते हैं, और तुम सबको राह दिखाने वाले हो, सबका कल्याण करने वाले हो, तुम्हारे अंदर उमंग रहनी चाहिए। हम प्रदर्शनी में जाकर दूसरों को समझाएं, उन्हें राह दिखाएं, समझाने की नई नई युक्ति निकालते रहो। तुम्हारे पास ज्ञान है बहुत ज़्यादा, तो बाबा सेवाओं की बहुत उमंग दिलाते हैं और पाप कर्मों से भी बचाते हैं हमें। बाबा की एक बहुत ही सुंदर धारणा की बात है, उस पर हम सभी को ध्यान देना है। तुम्हें ज्ञान का सागर और सुख का सागर बनना है। ध्यान दे, बाबा ने तो ये बात कह के छोड़ दिया बस। अब चिंतन हमें करना है, संपूर्ण ज्ञान का चिंतन, उसके द्वारा हम ज्ञान सागर बन जाएं। आज की मुरली में ये भी बहुत ज्यादा है, भगवान को कोई नहीं जानता, तुम्हें संसार को सिखाना है। किसी भी देहधारी मनुष्य को या देवताओं को भगवान नहीं कह सकते, वो निराकार है, ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी रचने वाला है। उसका संपूर्ण ज्ञान तुम्हें दूसरों को देना है। ज्ञान का चिंतन करना है। तुम्हारे पास सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान है। तुम देवता थे, ये तो बाबा हमें रोज याद दिलाता है। तुम कितने महान थे, विश्व के मालिक थे, कैसे पापात्मा बन गए, किसने तुम्हें पापात्मा बनाया, ये भी राज बाबा बताते हैं। वो है रावण, अर्थात पांच विकार। आधा कल्प तुम सुखी थे, आधा कल्प रावण का अधिकार तुम पे हो गया, तुम रावण की मत पर चलने लगे, तुम मनोविकारों के वश हो गए, तो तुम पाप आत्माएं बन गए। बाबा जैसे सम्मुख बैठकर आत्माओं से, मनुष्यों से बातें करता है, अब तुम मेरी मत पर चलो, पर तुम मेरी मत पर कम चलते हो, रावण की मत पर ज्यादा चलते हो। मैं आया हूं तुम्हें फिर से सुधारने, पुरुषोत्तम बनाने। अब तुम्हें पुरुषोत्तम बनना है। बाबा हम सभी में सेवा करने की उमंग भी भर रहे हैं और कह रहे हैं सब साधु सन्यासियों को भी एक दिन यहीं आना है, क्योंकि जगह एक ही है, इसको हट्टी कहते हैं, दुकान, जहां से सबको सतमार्ग मिलेगा, सच्चा ज्ञान मिलेगा। एक दिन वो सब भी आएंगे तुम्हारे पास, बस तुम्हें ज्ञान सबको देते चलना है। वरदान आज का थोड़ा सूक्ष्म है, सभी ध्यान देंगे। याद के बल से हम सभी त्रिकालदर्शी स्थिति को प्राप्त कर लेते हैं, जो दूसरों की ओर अपनी स्थिति को सहज ही पहचान सकते हैं, जान सकते हैं। तो बाबा ने बहुत सूक्ष्म बात कही, दिव्य बुद्धि हो और याद में श्रेष्ठ संकल्प हो, तो ऐसी आत्मा को त्रिकालदर्शी भव का वरदान मिल जाता है। ध्यान देंगे इस बात पर। हम दूसरों के आदि मध्य अंत को, उनकी स्थिति, वर्तमान, पास सबको जान सकते हैं। तो हमें ऐसी अपनी स्थिति बनानी है त्रिकालदर्शी की। स्लोगन है, सबको सहयोग देते चलो तो सबका स्नेह स्वतः ही मिलता जाएगा। तो आज हम एक सुंदर अभ्यास रखेंगे, मैं ब्राह्मण सो फरिश्ता सो देवता। कभी अपने ब्राह्मणपन के नशे में रहेंगे, फिर फरिश्तेपन के में, फिर देव स्वरूप में। घंटे में एक बार जरा इस यात्रा को कर लेंगे तो मन बहुत आनंदित स्थिति में आ जाएगा। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube dot com slash T V Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.